ड्रामे की स्टार्टिंग में युवानी को वेडिंग ड्रेस ट्राई करते हुए दिखाया जाता है। मिस्टर लू उसे देखते हैं तो उसकी तारीफ करने लगते हैं। वो कहती है कि जल्दी मैं मिस्टर लू की वाइफ बनने वाली हूँ और मेरा सपना अब पूरा होगा। वहाँ पर होती है शाओजी भी, जो कि ये सब कुछ देखकर जलने लगती है। वो नहीं चाहती है कि मिस्टर लू उससे मैरिज करे। यहाँ पर वो किसी को कॉल करके अपना एक काम करने के लिए कहती है। रात को दिखाया जाता है मिस्टर लू को, जो कि युवानी के पास उसकी एक फ़ाइल देने आते हैं। साथ में वो उसे एक लॉकेट भी गिफ्ट करते हैं, जिसे देखकर युवानी काफ़ी खुश होती है। युवानी कहती है, वेडिंग के बाद मैं भी आपको एक सरप्राइज़ दूंगी। मिस्टर लू पूछने लगते हैं, क्या बात है, अभी बता दो ना। लेकिन वो कहती है, नहीं, कल वेडिंग हो जाएगी, उसके बाद ही बताऊंगी। उसके बाद वो उन्हें वहाँ से जाने के लिए कहती है। युवानी फिर अपने बैग से एक हॉस्पिटल का रिपोर्ट निकालती है, जिसमें लिखा होता है कि वो प्रेग्नेंट है। इस रिपोर्ट को देखकर वो खुश हो रही होती है कि मिस्टर लू को जब ये पता चलेगा कि वो फादर बनने वाले हैं तो वो कितना खुश होंगे। लेकिन तभी एक सामने से ट्रक ड्राइवर आकर उसे टक्कर मार देता है। वो फ्लोर पे गिरकर बेहोश हो जाती है। वो ट्रक ड्राइवर उसे जान से मारने के लिए आता है क्योंकि उसे पैसे दिए होते हैं शाओजी ने। लेकिन वो युवानी की खूबसूरती को देखकर रुक जाता है और कहता है कि क्यों ना मैं इसका इस्तेमाल करूं अपने फ़ायदे के लिए। साथ में वो कॉल करके कह देता है शाओजी से कि आपका काम हो गया है। नेक्स्ट डे दिखाया जाता है वेडिंग वेन्यू पर, जहाँ पर मिस्टर लू काफ़ी वेट कर रहे होते हैं युवानी का। वो नहीं आती है तो वो उसे कॉल भी करते हैं, बट वो फ़ोन नहीं उठाती है। मिस्टर लू की मॉम कहती है कि वो लड़की धोखेबाज है, मैंने तो पहले ही कहा था कि तुम उसके चक्कर में मत पड़ो, तुम्हें शाओजी से मैरिज करनी चाहिए क्योंकि ये हमारी फैमिली में ही बड़ी हुई है, पर तुम हो कि मेरी सुनते नहीं हो। लेकिन मिस्टर लू तो वेट कर रहे होते हैं अपनी लवर का। तभी उनका असिस्टेंट आकर कहता है, बॉस वो कहीं नहीं मिल रही है, हमने हर जगह चेक कर लिया है। उसकी मॉम उसे भूलने के लिए कहती है और शाओजी को कहती है कि तुम इससे मैरिज कर लो। यहाँ पर मिस्टर लू कहते हैं कि मैं किसी और से मैरिज नहीं करूँगा, शायद वो गुम गई है या फिर उसका एक्सीडेंट हो गया है, मैं ढूंढता हूँ उसे। वो हर हॉस्पिटल में जाके चेक करते हैं लेकिन उन्हें उसके बारे में कुछ नहीं पता चलता है। दिन रात एक कर देते हैं अपने प्यार को ढूंढने के लिए, लेकिन उन्हें फिर भी कुछ नहीं पता चलता है। रात को वो बारिश में भीगते हुए भी उसे ढूंढ रहे होते हैं। तभी वहाँ पे शाओजी आ जाती है और कहती है कि शायद वो आपको छोड़ के चली गई है, हमने हर जगह ढूंढ लिया है, वो नहीं मिल रही है, आप मेरे साथ घर चले। लेकिन वो उसे इग्नोर करके वहाँ से चले जाते हैं। उसके बाद दिखाया जाता है युवानी को, जो कि रहती है जैंग के घर पे। जैंग अपनी मॉम से कहता है कि इस लड़की की एक्सीडेंट के दौरान याददाश्त चली गई है, मैं इसे अपनी वाइफ बनाकर घर पे रखूँगा। उसकी मॉम तो ये सुन के खुश हो जाती है कि बिना दहेज दिए तुम्हें वाइफ मिल गई। वो लोग उसे यही कहते हैं कि तुम हमारे घर की बहू हो, चलो जाओ जाकर किचन में खाना बनाओ।
उसके पूरे सात महीने बाद पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है। तो हॉस्पिटल में वो माँ बेटे आपस में झगड़ा कर रहे होते हैं कि इस लड़की के बच्चे को कौन पालेगा। जैंग कहता है कि इस बच्चे को यहीं छोड़ देंगे और बस इसे घर लेकर जाएंगे। मिस्टर लू को देखते हैं ऑफिस में, जो कि उस लॉकेट को हाथ में लेकर याद कर रहे होते हैं युवानी को। तभी वहाँ पे आकर उनका असिस्टेंट कहता है कि युवानी के बारे में इंफॉर्मेशन मिली है, उन्हें एक गांव के हॉस्पिटल में देखा गया है। ये सुनने के बाद तो तुरंत मिस्टर लू उस तरफ निकल पड़ते हैं। यहाँ पर ये सुन लेती है शाओजी भी, तो वो अपने आदमियों को उस हॉस्पिटल में मिस्टर लू से पहले पहुँचने के लिए कहती है। उधर युवानी को घर पे होश आता है तो वो पूछने लगती है अपने बच्चे के बारे में। जैंग की मॉम कहती है कि तुम्हारा बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ था। ये सुनने के बाद वो काफ़ी दुखी होती है। यहाँ पर देखते हैं कुछ लोगों को जो कि उस बच्चे को लेकर आ जाते हैं शाओजी के पास। शाओजी कहती है कि किसी भी कीमत पे उसे ढूंढ के निकालो, चाहे उसकी डेड बॉडी ही क्यों ना मिले। थोड़ी देर में वहाँ पे मिस्टर लू आ जाते हैं। वो डर जाती है तो तुरंत कहने लगती है कि मिस्टर लू ये आपकी बेटी है, मुझे पता चला है कि इसे छोड़ के चली गई है युवानी हॉस्पिटल में। मिस्टर लू तो अपने बच्चे को देखकर काफ़ी खुश होते हैं, लेकिन सोचने लगते हैं कि युवानी ने उन्हें इस बच्चे के बारे में क्यों नहीं बताया और वो ऐसे इसे छोड़ के क्यों चली गई। वो डिसाइड करते हैं कि वो उसे ढूंढ के रहेंगे। उसके बाद पूरे पाँच साल बीत जाते हैं। जैंग को देखते हैं जो कि युवानी के सारे पैसे उससे ले लेता है और उसे और ज़्यादा जॉब्स करने के लिए कहता है। और जैंग की मॉम भी युवानी से घर का सारा काम करवाती है। वो लोग यहाँ पे उसका कुछ ज़्यादा ही फ़ायदा उठाते हैं। युवानी दिन रात मेहनत करती है, काफ़ी सारी जॉब्स करती है। तभी वो एक कंपटीशन के बारे में सुनती है जिसमें कि ज्वेलरी डिज़ाइन की जानी होती है। उसे ज्वेलरी का ख्याल आता है तो वो काफ़ी सारे डिज़ाइंस बना के रखती है। पाँच साल की कड़ी मेहनत के बाद फाइनली युवानी अपने लिए एक घर खरीदती है और काफ़ी खुश रहती है कि अब वो आराम से जी पाएगी। लेकिन जब वो घर के अंदर जाती है तो वो सब कुछ देखकर हैरान होती है। इधर उधर लड़की के कपड़े पड़े रहते हैं। वो रूम में जाके देखती है तो जैंग किसी और के साथ ही लगा पड़ा रहता है। युवानी कहती है कि ये तुम क्या कर रहे हो, और वो भी मेरे घर में ही। तो वो लड़की जिसका नाम सू होता है कहने लगती है कि ये घर तुम्हारा नहीं है, बल्कि ये घर तो मेरे नाम है। युवानी कहती है ऐसा कैसे हो सकता है, इस घर को पैसे देकर मैंने ख़रीदा है। लेकिन यहाँ पे उसका जैंग उसे डबल क्रॉस करता है और उस घर को अपनी नई गर्लफ्रेंड सू के नाम करवा देता है और यहाँ पे उसकी काफ़ी ज़्यादा इंसल्ट भी करने लगता है। वो यहाँ पे उसे धक्का दे देता है, मारने पीटने लगता है, जिससे कि उसके गाल पे निशान भी आ जाता है। वो लोग यहाँ पे उसे कहते हैं कि तुम एक कचरा हो, अब तुम्हें इस घर में रहने की ज़रूरत नहीं है। सू यहाँ पे जैंग से कहती है कि तुम इसे घर से निकाल दो, तभी मैं यहाँ पे रह पाऊंगी। ऐसा ही जैंग करने लगता है। उसकी माँ उसका सारा सामान लाकर यहाँ पे रख देती है। यहाँ पर सू उसके सामान को भी बिखेर देती है, जिसे उसमें वो डिज़ाइन वाले फाइल नज़र आती है तो वो उन फाइल्स को ले लेती है और कहती है ये काम हमारे आएंगे, इससे मैं एक कंपटीशन जीत सकती हूँ, वो भी मिस्टर लू की कंपनी का। ये सुनने के बाद जैंग भी सू का ही साथ देता है। वो लोग रात के समय में उसे घर से बाहर निकाल देते हैं।
जिसके बाद उसका फिर से एक्सीडेंट होने वाला होता है, लेकिन मिस्टर लू आकर उसकी जान बचा लेते हैं। तभी मिस्टर लू की बेटी आ जाती है और उसे मॉम कहने लगती है, लेकिन वो कहती है कि मैं तुम्हारी मॉम नहीं हूँ। मिस्टर लू तो यहाँ पे उसका फेस भी अच्छे से नहीं देख पाते हैं। मिस्टर लू उससे कहते हैं आपको चोट लगी है तो मैं क्या आपको हॉस्पिटल ले जाऊँ, लेकिन युवानी मना कर देती है और उसके बाद वहाँ से चली जाती है। मिस्टर लू की बेटी कहती रहती है डैड वो मॉम है, लेकिन वो उसे समझाते हैं कि तुम्हारी मॉम वो नहीं है। उसके बाद दिखाया जाता है युवानी को जो कि डॉक्टर के पास जाकर अपना ट्रीटमेंट करवाती है। डॉक्टर कहता है कि यहाँ पे शायद एक छोटा सा मोल बन जाएगा, तुम अपना ध्यान रखना। उसके बाद वो मॉल में जाकर अपना पूरी तरीके से गेटअप चेंज करती है, क्योंकि अब वो सोच लेती है कि जैंग और उसकी गर्लफ्रेंड सू को नहीं छोड़ूंगी, बहुत मैंने उनके लिए कर लिया है। यहाँ पर वो इतनी ब्यूटीफुल लगती है कि सबकी नज़रें उस पर ही रहती है। वो मिस्टर लू की कंपनी में एंट्री लेती है, जहाँ पर एक इवेंट चल रहा होता है। उस इवेंट में जैंग और उसकी गर्लफ्रेंड सू भी होती है। वो लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए आते हैं ताकि मिस्टर लू की कंपनी के साथ काम कर सके। उधर घर पे मिस्टर लू को ब्रेकफास्ट करते हुए दिखाया जाता है। तभी वहाँ पर एक फ़ाइल आती है जिसमें नए डिज़ाइनर के डिज़ाइन होते हैं, लेकिन उस फाइल को देखने लगती है शाओजी। यहाँ पर वो उन डिज़ाइंस को देखकर समझ जाती है कि ये डिज़ाइन शायद युवानी ने बनाई है। वो तो तुरंत ही फाइल को बंद कर देती है, मिस्टर लू को देखने भी नहीं देती है और कहती है, और वो उनसे कहने लगती है कि आज के उस इवेंट को मैं अटेंड कर लेती हूँ, आपको और भी काम होंगे ना। वो उठ के जाने लगती है तो वो फाइल गिर जाती है। मिस्टर लू उठाने लगते हैं तो वो उनसे फाइल छीन लेती है और कहती है मैं इस काम को संभाल लूँगी। मिस्टर लू कहते हैं कि तुम जाकर पहले इवेंट अटेंड करो, इस डिज़ाइंस को आगे फॉरवर्ड मेरा असिस्टेंट कर देगा। वो उससे फ़ाइल लेकर अपने असिस्टेंट को दे देते हैं। इधर इवेंट में सभी से सु कह रही होती है कि मिस्टर लू मेरे साथ ही कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे क्योंकि उन्हें मेरे डिज़ाइंस पसंद आए हैं। यहाँ पर वो लोग खुश होते हैं कि चलो यहाँ पे युवानी के डिज़ाइंस उनके और भी काम आ रहे हैं। लेकिन तभी वहाँ पे युवानी आ जाती है। वो लोग बदले हुए युवानी के गेटअप को देखकर हैरान होते हैं। युवानी कहती है कि तुम लोग चीटर हो, तुम लोग मेरे डिज़ाइंस को यूज़ कर रहे हो अपने फ़ायदे के लिए। ये सुनकर सभी लोग हैरान होते हैं। सू और जैंग उस पर भड़कने लगते हैं, कहते हैं कि तुम यहाँ पे क्यों आई हो और तुम झूठ कह रही हो, ये तुम्हारे डिज़ाइन नहीं है, ये सू ने ही बनाई है। लेकिन युवानी कहती है कि मैं प्रूफ कर सकती हूँ कि ये मेरे डिज़ाइन है। यहाँ पर जैंग उसे जाने के लिए कहने लगता है। युवानी कहती है कि मैं जाकर मिस्टर लू को सच बता दूंगी, फिर देखती हूँ कि तुम लोग उनके साथ कैसे कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हो। लेकिन हमें दिखाया जाता है वहाँ पर आ जाती है शाओजी, जो कि युवानी को देखकर हैरान होती है। युवानी उन्हें सच बताने लगती है, लेकिन शाओजी कहती है क्या तुमने मुझे पहचाना नहीं? युवानी कहती है कि मैं तो आपसे पहली बार मिल रही हूँ। ये सुनने के बाद तो शाओजी उसे कई चाटे मारने लगती है और कहती है तुम यहाँ पे आकर ड्रामा कर रही हो।
दूसरे के डिज़ाइंस को छीनने की कोशिश कर रही हो, ऐसे लोगों को हम अपनी कंपनी में नहीं रहने देते हैं। वो यहाँ पे उसे बुरी तरीके से ट्रीट करने लगती है। इधर देखते हैं मिस्टर लू के असिस्टेंट को, जो कि उन डिज़ाइंस की फ़ाइल को देख लेता है और वो समझ जाता है कि ये तो मैडम के डिज़ाइंस है, क्योंकि उन पे अलग तरीके का एक सर्कल बना होता है। वो इस फाइल को मिस्टर लू को भी दिखा देता है, जिसके बाद मिस्टर लू खुद इस इवेंट को अटेंड करने के लिए जाने लगते हैं। यहाँ पर युवानी कहती है शाओजी से कि मैडम आप गलत समझ रही हैं, मेरी बात तो सुने। लेकिन वो तो उससे अपना बदला ले रही होती है। वो अपने लोगों से कहती है कि इसके हाथों को बेकार कर दो ताकि ये आगे से कोई डिज़ाइन किसी का कॉपी ना कर सके। जैंग और सू तो ये देखकर खुश होने लगते हैं, लेकिन तभी आकर मिस्टर लू उन्हें रोक देते हैं। शाओजी डर जाती है कि अब क्या होगा। मिस्टर लू आकर यहाँ पे मदद करते हैं युवानी की और कहते हैं कि फाइनली तुम मुझे मिली ही गई। वो उसे टाइटली हग कर लेते हैं, लेकिन युवानी उन्हें अपने से दूर कर देती है और कहती है कि आप ये क्या कर रहे हैं। मिस्टर लू कहते हैं युवानी क्या तुमने मुझे पहचाना नहीं? तभी जैंग कहने लगता है कि मिस्टर लू ये मेरी एक्स वाइफ है, आप इससे दूर रहे, ये एक नंबर की धोखेबाज लड़की है। यहाँ पर मिस्टर लू कहते हैं नहीं ऐसा नहीं हो सकता है, ये मेरी युवानी है। शाओजी बीच में कहने लगती है कि ये आपकी युवानी नहीं है, आप इसे गौर से देखें। मिस्टर लू देखते हैं तो उन्हें उसके फेस पर एक मोल नज़र आता है। वो याद करते हैं कि उनकी युवानी के फेस पर तो कोई मोल नहीं था, लेकिन फिर भी मिस्टर लू उसे गौर से देखे जा रहे होते हैं। युवानी को याद आता है कि उस दिन एक्सीडेंट से बचाने वाले पर्सन यही थे। तभी शाओजी कहती है कि आप इस लड़की की बातों में ना आए, ये किसी और के डिज़ाइंस को चुरा रही है। यहाँ पर मिस्टर लू अपने असिस्टेंट से कहते हैं कि जाकर इस लड़की की इन्फॉर्मेशन लेकर आओ। शाओजी तो काफ़ी परेशान हो जाती है ये सुनकर। तभी सू कहने लगती है कि हाँ ये मेरे डिज़ाइंस को अपना बता रही है, ये धोखेबाज है, ये इसलिए कर रही है क्योंकि जैंग ने इसे डिवोर्स देकर घर से निकाल दिया है। लेकिन मिस्टर लू पूछने लगते हैं युवानी से कि सच कौन कह रहा है और सच क्या है। युवानी कहती है कि सच यह है कि मेरे डिज़ाइंस को इन्होंने चुराया है, ना कि मैंने, मैं झूठ नहीं कह रही हूँ। लेकिन सू और जैंग उसे ब्लेम कर रहे होते हैं और चुप रहने को भी कहते हैं। लेकिन यहाँ पे युवानी उनसे अपनी फाइल छीन लेती है और मिस्टर लू को दिखाने लगती है। मिस्टर लू देखते हैं कि वो डिज़ाइंस तो बिल्कुल उनकी युवानी जैसे हैं। यहाँ पे शाओजी परेशान हो जाती है और कहती है कि आप इसकी बातों में ना आए, ये एक नंबर की चालाक लड़की है। कहती है यहाँ पे सू, हाँ सच में ये बहुत चालाक है। जैंग कहता है कि तुम ऐसे नहीं मानोगी। वो उस पर हाथ उठाने के लिए आगे बढ़ने लगता है तो मिस्टर लू उसे रोक देते हैं और कहते हैं हम ऐसे लोगों के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करते हैं जो कि दूसरों के डिज़ाइंस को अपना बताते हैं। इस बारे में पहले अच्छे से जानकारी प्राप्त की जाएगी। मेरा असिस्टेंट पता लगाने के लिए गया है कि डिज़ाइंस किसने बनाए हैं। यहाँ पर कहने लगती है सू, ये ना आपको फंसाने की कोशिश करी है, इसलिए तो इतना सज धज के आई है।
उसके कैरेक्टर पे उंगलियां उठाना शुरू कर देते हैं। जैंग यहाँ पे कहने लगता है कि मैंने तुम्हें दो ही हफ्ते पहले डिवोर्स दिया है और तुम ये सब कुछ करती फिर रही हो। अगर मेरी फैमिली ने तुम्हें नहीं रखा होता तो तुम्हारे पास तो रहने के लिए घर भी नहीं था। तभी मिस्टर लू कहने लगते हैं युवानी से कि तुम्हारा घर कहाँ था, तुम कहाँ पर रही हो। एकदम से युवानी सोचने लगती है इस बारे में। जैंग परेशान हो जाता है कि कहीं उसकी पोल ना खुल जाए कि उसी ने कुछ समय पहले इस लड़की का एक्सीडेंट किया था। तो वो तुरंत कह देता है कि ये एक अनाथ थी, हमने इसे सहारा दिया था। वहाँ पे आ जाता है असिस्टेंट और एक फ़ाइल देता है मिस्टर लू को। उस फाइल को देखने के बाद मिस्टर लू हाथ पकड़ते हैं युवानी का और उसे वहाँ से बाहर ले आते हैं। शाओजी को तो बहुत गुस्सा आता है। शाओजी यहाँ पे जैंग से कहती है कि तुम उसके हस्बैंड हो ना, तो तुम मेरी मदद करो, इसके बदले मैं तुम्हें ये कॉन्ट्रैक्ट दिला दूंगी। बाहर आने पर मिस्टर लू पूछने लगते हैं युवानी से कि तुम कौन हो, तुम्हारे बारे में सिर्फ पाँच साल का डाटा ही मिला है, उसके पहले तुम कहाँ थी कुछ पता नहीं चल रहा है। क्या तुम अपना फेस का फ़ायदा उठाकर मुझे जाल में फंसाने की कोशिश कर रही हो? वो उस पर गुस्सा करने लगते हैं और उसे धक्का देकर नीचे गिरा देते हैं। तभी वहाँ पे उनकी बेटी आ जाती है और कहती है, डैड आप मॉम को क्यों तंग कर रहे हैं? वो प्यार से उससे बात करने लगती है और कहती है कि मॉम मैंने आपको काफ़ी मिस किया है। युवानी कहती है कि बेटा मैं तुम्हारी मॉम नहीं हूँ। तो वो बच्ची कहती है आपका फेस बिल्कुल मेरी मॉम से मिलता है, तो आप मना क्यों कर रही है कि आप मेरी मॉम नहीं हैं, आप मेरी मॉम हैं। मिस्टर लू सोचते हैं कि मेरी बेटी ने तो कभी अपनी मॉम को देखा ही नहीं है, तो फिर ये इसे अपना मॉम क्यों कह रही है। मिस्टर लू की बेटी उनसे कहती है कि आप मॉम से माफ़ी मांगे, तो मिस्टर लू उससे माफ़ी मांगते हैं, लेकिन कहते हैं कि अभी भी मेरा सवाल वही है कि पाँच साल पहले तुम कहाँ थी। यहाँ पर सोचने लगती है वो इस बारे में, पर उसे कुछ भी याद नहीं आता है। तभी वहाँ पे आ जाती है शाओजी और कहती है कि मैं बताती हूँ। वो यहाँ पे उन्हें कुछ फ़ोटोज़ दिखाकर कहती है कि इसे आपकी युवानी के बारे में कहीं से पता चल गया था, तो इसने अपने फेस की सर्जरी करा ली और ये खुद युवानी जैसी बन गई ताकि ये आपकी लाइफ में घुस सके। ये सुनने के बाद मिस्टर लू को गुस्सा आता है। युवानी कहती है कि मैंने कोई सर्जरी नहीं कराई है, बस मेरे फेस पे चोट लगी थी, उसके लिए मैं कुछ समय पहले हॉस्पिटल गई थी। लेकिन मिस्टर लू उस पर बहुत गुस्सा करते हैं। वो यहाँ पे उसे धोखेबाज कहने लगते हैं। उनकी बेटी कहती है कि आप मॉम को ऐसा क्यों कह रहे हैं। मिस्टर लू कहते हैं कि बेटा ये तुम्हारी मॉम नहीं है। तभी वहाँ पे असिस्टेंट आकर कहता है बॉस हॉस्पिटल से कुछ पता चला है, वहाँ पर आपके जैसा एक सेम लॉकेट देखा गया है। तुरंत ही मिस्टर लू कहते हैं शाओजी से कि तुम बेटी को लेकर घर जाओ, और वो हॉस्पिटल जाने लगते हैं। यहाँ पर शाओजी कहने लगती है युवानी से कि दोबारा यहाँ पे नज़र मत आना और मिस्टर लू के आसपास तो बिल्कुल मत दिखना, वरना मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी। और वो ज़बरदस्ती वहाँ से मिस्टर लू की बेटी को लेकर चली जाती है। युवानी के पास हॉस्पिटल से कॉल आता है और उसे बताया जाता है कि वो अपना लॉकेट वहीं भूल गई है। हॉस्पिटल में मिस्टर लू को देखते हैं जो कि डॉक्टर से पूछ रहे होते हैं कि ये लॉकेट किसका है, उसके बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन दे, लेकिन डॉक्टर मना कर देता है। उसके बाद वो अपने असिस्टेंट से कहते हैं कि तुम यहाँ के फुटेज चेक करके पता करो कि कौन आया था इस लॉकेट के साथ यहाँ पर। उधर घर पे देखते हैं युवानी को अपना लॉकेट मिल जाता है। वो कहती है कि बस मेरे पास ये लॉकेट ही रह गया है।
मुझे खुद भी नहीं पता है कि पाँच साल पहले मेरी लाइफ में क्या था और क्या नहीं। वो थोड़ा सोचने की कोशिश करती है तो उसके सर में दर्द होने लगता है। तभी उसके घर पे कोई आ जाता है। वो जाकर गेट खोलती है तो वहाँ पर मिस्टर लू की बेटी रोते हुए आती है और उसे हक करके रोने लगती है और भी ज़्यादा। युवानी उसे चुप कराती है। मिस्टर लू आते हैं और कहते हैं, इसने खाने पीने से मना कर दिया है और ना ही ये सो रही है। ये तुम्हें मिस कर रही थी, इसीलिए मजबूरी में मुझे इसे तुम्हारे पास लाना पड़ा। यहाँ पर युवानी उस बच्चे को अच्छे से चुप करा लेती है। मिस्टर लू कहते हैं, वैसे भी तुम्हारे पास फिलहाल कोई जॉब नहीं है, तो मैं तुम्हें नैनी के तौर पे हायर करता हूँ। तुम आकर मेरी बेटी का ध्यान रखो और इसके बदले मैं तुम्हें काफ़ी पैसे दूंगा। युवानी कह देती है कि मैं कोई भी काम पैसों के लिए नहीं करने वाली हूँ और मेरे कुछ सपने हैं जिन्हें मुझे पूरा करना है, इसीलिए मैं ये काम नहीं कर पाऊँगी। मिस्टर लू कहते हैं कि मैं तुम्हें अपनी कंपनी में जॉब दे दूँगा, ठीक है, अब तो तुम आ सकती हो ना मेरे घर पे इसका ध्यान रखने के लिए। युवानी फिर उनकी बात मान जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग मिस्टर लू के घर पे दिखाया जाता है, वो अपनी बेटी को ब्रेकफास्ट करा रहे होते हैं। तभी वहाँ पे युवानी आ जाती है, वो भी केक के साथ। मिस्टर लू कहते हैं तुम लेट आई हो। युवानी कहती है कि मुझे आपका घर ढूंढने में समय लग गया। वो यहाँ पे उस बच्ची को कहती है कि मैं तुम्हारे लिए केक लाई हूँ, लेकिन वो बच्ची कहती है कि ये मैंगो फ्लेवर है, मैं नहीं खा सकती हूँ क्योंकि मुझे इससे एलर्जी है। युवानी ये सुनकर मिस्टर लू से पूछती है कि आपकी बच्ची को ये बीमारी कहाँ से आई है। मिस्टर लू कहते हैं अपनी मॉम से, और कहाँ से आएगी। यहाँ पर वो उसकी मॉम के बारे में पूछती है। तभी वो बच्ची कह देती है आप ही तो मेरी मॉम है, फिर आप ऐसी बातें क्यों कर रही हैं। वहाँ पर आ जाती है शाओजी और वो युवानी को देखकर शौक होती है, कहने लगती है कि ये लड़की यहाँ पे क्या कर रही है। मिस्टर लू कहते हैं कि ये मेरी बेटी की नैनी है और आज से ये ऑफिस में काम भी करेगी, तुम इसका ऑफिस में ध्यान रखना। लेकिन शाओजी तो पूरी जल भुन जाती है। शाओजी कहने लगती है मिस्टर लू की बेटी से, चलो मैं तुम्हें स्कूल छोड़ देती हूँ। लेकिन वो कहती है नहीं, मैं आपके साथ नहीं जाऊँगी, मुझे मॉम के साथ जाना है। वो यहाँ पे युवानी के साथ जाती है, जिससे कि शाओजी को और बुरा लगता है। वो कहती है कि मुझसे कोई भी मिस्टर लू को नहीं छीनेगा, मैं तुम्हें रास्ते से हटा दूंगी। ऑफिस में जब वो काम कर रही होती है तो सभी लोग उसे देखकर बातें बनाते हैं कि पहली बार मिस्टर लू ने किसी लड़की को ऐसे हायर किया है, शायद ये उन्हें पटाने की कोशिश कर रही है। तभी वहाँ पे शाओजी आ जाती है और एक मैनेजर को कुछ फाइल देकर कहती है कि ये फाइल तुम दे दो युवानी को और कहो कि वो आज मीटिंग में इन डिज़ाइंस को रिप्रेजेंट करे। वो मैनेजर कहता है लेकिन ये तो बॉस की लवर की फ़ाइल है, वो किसी को इसे टच भी नहीं करने देते हैं। यहाँ पे शाओजी कहती है तुम सभी चाहते हो ना कि ये भी ऑफिस से निकल जाए, तो इससे बेहतर तरीका क्या होगा इसे ऑफिस से भगाने का। तो यहाँ पर मैनेजर उस फाइल को जाके युवानी को देता है और कहता है कि आज का प्रेजेंटेशन तुम दोगी। युवानी कहती है मैं तो नहीं आई हूँ ऑफिस में, मैं ये कैसे कर सकती हूँ। लेकिन वो उसे ऑर्डर देता है। उसके बाद मीटिंग स्टार्ट होती है। वो यहाँ पे सभी को फाइल दे रही होती है, लेकिन जैसे ही मिस्टर लू देखते हैं तो वो तो गुस्से में लाल पीले हो जाते हैं और कहने लगते हैं युवानी से, तुम्हें किसने कहा था इस फाइल को हाथ लगाने के लिए। युवानी कहती है कि ये नए डिज़ाइन आए हैं, बस मैं इन्हें रिप्रेजेंट कर रही हूँ। वो यहाँ पे गुस्से में कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस फाइल को हाथ लगाने की, अगर ये डिज़ाइन हमें रिप्रेजेंट करने होते तो हम खुद करते, तुमसे नहीं कहते। तुम अपने इस फेस का कुछ ज़्यादा ही फ़ायदा उठा रही हो। मेरी बेटी तुम्हें पसंद करती है, मैंने तुम्हें हायर किया है, इसका मतलब ये नहीं है कि तुम कुछ भी करोगी। युवानी कहती है कि मेरी कोई गलती नहीं है, मुझे तो कहा गया था।
मैनेजर ने कहा था। लेकिन तभी शाओजी आ जाती है और कहती है, कितना झूठ बोल रही हो तुम, अपनी गलती किसी और पे डाल रही हो, कोई भी इस फाइल को ऑफिस में हाथ नहीं लगाता है तो मैनेजर ऐसा क्यों करने लगा। यहाँ पर उसकी बात ही नहीं सुनता है कोई भी। मिस्टर लू तो गुस्से में वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन बाद में शाओजी बाकी लोगों के साथ मिलकर उसे स्टोर रूम में लेकर जाती है, जहाँ पर वो उसे काफ़ी ज़्यादा परेशान करने लगती है। कहती है कि तुम अपने इस फेस को लेकर यहाँ पे आ गई हो, तुम्हें क्या लगता है कि लू तुम्हारा हो जाएगा? लू सिर्फ मेरा है और कोई उसकी वाइफ नहीं बन सकता है। उधर ऑफिस में दिखाया जाता है मिस्टर लू को, जो कि उन डिज़ाइंस वगैरह को देखकर अपनी लवर को ही याद करे होते हैं। तभी असिस्टेंट आकर उन्हें बताता है कि असल में हॉस्पिटल में जाने वाली लड़की और कोई नहीं बल्कि युवानी ही है। ये सुनने के बाद उन्हें लगता है कि शायद उनकी ही युवानी है वो। यहाँ पे वो उसे हर जगह ढूंढने लगते हैं। यहाँ पर शाओ जी युवानी को इतना तंग करती है कि उसके फेस से भी खून आने लगता है। वो उसे बुरी तरीके से तंग करती है और कहती है, मैं तुम्हें केक खिलाती हूँ, वही केक जो तुम मिस्टर लू की बेटी के लिए लेकर गई थी, तुम उन्हें इम्प्रेस करने की कोशिश कर रही हो ना। यहाँ पर वो ज़बरदस्ती उसे वो मैंगो फ्लेवर का केक खिला देती है। उसे खाने के बाद युवानी की तबीयत खराब होने लगती है क्योंकि उसे भी मैंगो से एलर्जी थी। यहाँ पर मिस्टर लू हर जगह उसे ढूंढ रहे होते हैं तो वो उस स्टोर रूम के बाहर पहुंच जाते हैं। उन्हें अंदर से कुछ आवाज़ सुनाई पड़ती है, लेकिन दरवाज़ा अंदर से लॉक होता है। वो असिस्टेंट को कहते हैं आकर इसे खोलो। असिस्टेंट खोलने लगता है तो तभी मिस्टर लू के पास उनकी बेटी के वहाँ से कॉल आ जाता है। वो तुरंत अपनी बेटी के पास पहुँचते हैं। उनकी बेटी कहती है कि डैड मैं स्कूल नहीं जाऊँगी, और बच्चे शरारत करते हैं और ब्लेम मुझ पर डाल देते हैं। यहाँ पर ये सुनने के बाद मिस्टर लू को समझ में आता है कि युवानी भी तो यही कह रही थी कि ये काम करने के लिए उसे मैनेजर ने कहा है। यहाँ पर हम देखते हैं असिस्टेंट जैसे ही अंदर जाने वाला होता है तो खुद बाहर आ जाती है शाओजी और कहती है कि अंदर कोई नहीं है। असिस्टेंट युवानी के बारे में उससे पूछता है तो वो कह देती है उस बेकार की लड़की पे मैं क्यों ध्यान रखने लगी। मिस्टर लू का असिस्टेंट कहता भी है कि वो बॉस ने खुद हायर की है, आप उसके साथ कुछ गड़बड़ मत करना। लेकिन यहाँ पे शाओजी कहती है कि तुम मुझे मत सिखाओ कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं, वैसे भी वो छोटे लेवल की लड़की है, वो लू फैमिली में आ ही नहीं सकती है। तभी वहाँ पे मिस्टर लू आ जाते हैं और कहते हैं तुम्हें किसने हक दिया है उन लोगों को जॉब से निकालने का जो मैंने हायर किए हैं, तुम शायद ज़्यादा ही बोलने लगी हो। वो उस रूम के अंदर जाने लगते हैं। शाओजी उन्हें रोक नहीं पाती है और वो देख लेते हैं कि उन लोगों ने क्या हालत कर रखी है युवानी की। युवानी की हालत को देखकर उन्हें बहुत गुस्सा आता है। तुरंत ही वो सबको डांटने लगते हैं और युवानी की मदद करते हैं। असिस्टेंट कहता है बॉस हमें तो ये करने के लिए ऑर्डर दिया था शाओजी ने। शाओजी कहती है ये सब झूठ कह रहे हैं, मेरा इसमें कोई हाथ नहीं है। लेकिन मिस्टर लू को सब समझ में आ जाता है। यहाँ पर वो सभी को जॉब से निकालने लगते हैं। तो मैनेजर शाओजी से कहता है आप तो इनकी वाइफ बनने वाली है ना, तो इनसे कहे कि ये हमें जॉब से ना निकाले। मिस्टर लू गुस्से में कहते हैं कि मेरा इसके साथ ऐसा कोई रिश्ता नहीं है और आगे से मेरा नाम लेकर कुछ भी गलत काम मत करना, वरना मैं तुम्हें घर से निकलवा दूंगा शाओजी। और वो वहाँ से लेकर आ जाते हैं युवानी को। उसके बाद देखते हैं शाओजी को वहाँ पे वो लॉकेट मिल जाता है, जिसे देखकर उसे समझ में आ जाता है कि ये तो सच में युवानी ही है। वो यहाँ पे काफ़ी गुस्से में आ जाती है और डिसाइड करती है कि इस बार वो इसे जान से ही मार डालेगी ताकि उससे उसके लू को कोई ना छीन पाए।
हॉस्पिटल में डॉक्टर से पता चलता है मिस्टर लू को कि इसे मैंगो से एलर्जी है, इसीलिए आगे से ध्यान रखना कि ये कभी मैंगो ना खाए। मिस्टर लू से फिर हेल्प करने के लिए थैंक्स कहने लगती है। तो यहाँ पर मिस्टर लू उससे सवाल करते हैं, क्या तुम्हारे पास कोई लॉकेट है? वो कहती है हाँ एक लॉकेट है। मिस्टर लू उसे दिखाने के लिए कहते हैं, लेकिन वो लॉकेट उसके गले में नहीं होता है तो वो ढूंढने लगती है। तभी वहाँ पे असिस्टेंट आ जाता है और मिस्टर लू को कहता है कि बॉस मुझे पता चला है कि किसी ने कंपनी में सेम ऐसा ही एक लॉकेट देखा है जैसा कि आपके पास है। वहाँ पर मिस्टर लू की बेटी आ जाती है तो वो उससे कहते हैं कि तुम अपनी इस मॉम के पास ही रहना, मैं बस अभी वापस आता हूँ। यहाँ पर युवानी अपना लॉकेट ढूंढ रही होती है तो वो बच्ची पूछती है कि आप क्या ढूंढ रही है। वो कहती है कि मेरा एक लॉकेट खो गया है, मैं बस उसे ही ढूंढ रही हूँ। उसके बाद वो लोग ऑफिस के बाहर आकर भी उसे ढूंढने लगते हैं डस्टबिन में। कुछ लोग कहते हैं कि देखो तो सही, ये लोग कचरा ढूंढ रहे हैं, वो भी बच्चे के साथ मिलके। युवानी सोचती है कि अगर मुझे लॉकेट नहीं मिला तो क्या होगा, अब तो लॉकेट भी नहीं रहा है और ऊपर से मुझे अपनी पुरानी लाइफ के बारे में भी कुछ याद नहीं है। तभी यहाँ पे वो बच्ची डस्टबिन में से लॉकेट ढूंढ लेती है और युवानी को दे देती है। युवानी उस लॉकेट को देखकर काफ़ी खुश होती है, लेकिन यहाँ पे उन दोनों के ही कपड़े गंदे हो जाते हैं, इसीलिए वो युवानी को अपने साथ ऑफिस ले आती है और काफ़ी सारे सर्वेंट से कहती है कि यहाँ पे नए कपड़े लाए जाए मेरी मॉम के लिए। वो लोग नए कपड़े लाते हैं, शूज़, बैग, ज्वेलरी, बहुत सारी चीज़ें लाते हैं। युवानी उस बच्ची को ये सब कुछ करने से मना करती है और कहती है कि फ़िलहाल हम लोग ऑफिस में हैं। तो यहाँ पे वो कुछ चीज़ें उसके लिए सेलेक्ट कर लेती है। तभी वहाँ पे आ जाता है जैंग और सू। जैंग यहाँ पे कहता है कि हम लोग मिस्टर लू के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करने आए हैं, देखो तुम हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाई। सू यहाँ पे कहने लगती है कि तुम एक ही दिन में मॉम बन गई, तुमने तो काफ़ी सारे अपने काले राज हमसे छिपा रखे हैं। यहाँ पर वो उस बच्ची के बारे में घटिया बातें कहने लगती है, साथ में उन महंगी चीज़ों को उठाती है। तो वो बच्ची उसे रोकती है ये कहकर कि ये सारी चीज़ें मेरी मॉम की है, तो सू उसे धक्का दे देती है। ये देखकर युवानी को गुस्सा आता है तो वो सू से झगड़ा करने लगती है। यहाँ पर युवानी कहती है कि तुम्हें बच्ची के साथ ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए, लेकिन सू उसकी सुनती नहीं है और कहती है यही क्या, मैं तुम्हें भी यहाँ से उठाकर बाहर फेंक सकती हूँ, तुम मेरी पावर को जानती नहीं हो और मिस्टर लू के साथ जुड़ने के बाद तो मेरी पावर और बढ़ जाएगी। मिस्टर लू के पास जाकर असिस्टेंट कहता है कि आपकी बच्ची और युवानी हॉस्पिटल में नहीं है, तो वो कहते हैं पता लगाओ कि वो लोग कहाँ गए हैं। यहाँ पर युवानी और उस बच्ची को काफ़ी ज़्यादा तंग करने लगती है सू, हाथ भी उठाने की कोशिश करती है और उन सारी चीज़ों को लेने लगती है। तो वो बच्ची कहती है ये सारी चीज़ें मैंने मॉम के लिए मंगाई है, तुम जानती भी हो कि मेरे डैड कौन है। वो मिस्टर लू को अपना डैड कहने लगती है, लेकिन सू और जैंग विश्वास नहीं करते हैं। वो दोनों तो यहाँ पे उन्हें तंग करने लगते हैं। गार्ड्स को कहते हैं कि इन्हें यहाँ से बाहर निकाल के फेंक दो। जब वो दोनों वहाँ से चुपचाप जाने लगते हैं तो एकदम से चिल्लाती है सू, शायद मेरा ब्रेसलेट इन लोगों ने चुरा लिया है। जिसके बाद वो लोग उन्हें पकड़ लेते हैं, दोनों की तलाशियाँ लेने लगते हैं और इस चक्कर में उन्हें काफ़ी तंग भी करते हैं। यहाँ पर असिस्टेंट कहता है कि आपकी बेटी आपके प्राइवेट वाले रूम में आई है, तो मिस्टर लू वहाँ का वीडियो देखने लगते हैं।
और जो वीडियो में वो देखते हैं उसे देखने के बाद उन्हें काफ़ी गुस्सा आता है, तो वो अपने उस रूम की तरफ आने लगते हैं। काफ़ी चेक करने के बाद भी युवानी से सू को लॉकेट नहीं मिलता है, तो वो कहती है कि शायद इस बच्ची ने चुराया होगा। तभी युवानी कहती है कि देखो तुम्हारा लॉकेट तो यहाँ पड़ा हुआ है, हमने नहीं चुराया है, तुम हमें जाने दो। लेकिन वो कहती है नहीं, इस बच्ची ने ही चुराया होगा, ये एक नंबर की चोर लगती है, इससे कहो कि ये नीज पे बैठ के माफ़ी मांगे। लेकिन युवानी ये करने से मना करने लगती है, तो वो लोग यहाँ पे उस बच्ची को पकड़ के फिर से तंग करने लगते हैं और युवानी को ही फोर्स करते हैं कि तुम नीज पे बैठ के माफ़ी मांगो। युवानी बच्ची की खातिर ये सब कुछ करने लगती है और मिस्टर लू फ़ोन में ये देख रहे होते हैं। यहाँ पर मिस्टर लू पहुँच जाते हैं और उन्हें फिर ये करने से रोकते हैं। तभी वो बच्ची रोते हुए कहती है कि डैड ये लोग मुझे और मॉम को परेशान कर रहे हैं। यहाँ पे सू और जैंग के तो होश उठ जाते हैं। यहाँ पर मिस्टर लू उन्हें मारने लगते हैं। जैंग कहता है कि मुझे पता नहीं था कि ये आपकी बेटी है, लेकिन आपकी बेटी मेरी एक्स वाइफ के साथ क्या कर रही है। मिस्टर लू यहाँ पे कहने लगते हैं कि ये मेरी बच्ची की केयर टेकर है और तुमने मेरी बच्ची और इसके साथ इतना बुरा बिहेव किया, वो भी इस सस्ते से ब्रेसलेट के लिए, इसे तो हमारी फैमिली कभी हाथ भी ना लगाए। यहाँ पर वो उन्हें पूरी तरीके से बर्बाद करने के लिए कहने लगते हैं और अपने गार्ड से कहते हैं कि इन्हें ऑफिस से उठाकर बाहर फेंक दो। यहाँ पर ऐसा ही किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे युवानी उस बच्ची को देखने लगती है और कहती है कि तुम्हें चोट तो नहीं आई है ना। वो कहती है असिस्टेंट से कि तुम इसे हॉस्पिटल एक बार दिखा के लाओ। तो असिस्टेंट बच्ची को लेकर जाने लगता है, लेकिन फिर यहाँ पे युवानी को ही चक्कर आने लगते हैं। तो मिस्टर लू उसे संभाल लेते हैं और कहते हैं मैं तुम्हें हॉस्पिटल लेकर चलता हूँ। लेकिन वो कहती है मैं ठीक हूँ, मुझे हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं है। मिस्टर लू कहते हैं कि आज तुमने काफ़ी ब्रेव होकर मेरी बच्ची को बचाया, इसके लिए थैंक यू. साथ में वो कहने लगते हैं कि अब मैं तुम्हें ऑफिस में पक्की जॉब दे दूंगा। ये सुनकर युवानी बहुत खुश होती है और एकदम से उन्हें हग कर लेती है, जिससे कि मिस्टर लू को कुछ पुरानी यादें याद आती है। युवानी उनसे दूर हो जाती है और कहती है सॉरी, ज़्यादा ही खुश हो गई थी इसलिए आपको अचानक हग कर लिया। यहाँ पर ये सब कुछ शाओ जी देख लेती है और वो बहुत ज़्यादा जेलस फील करती है। वो इस बारे में जाकर मिस्टर लू के मॉम को बताती है, तो वो कहती है तुम चिंता मत करो, मैं उसके ग्रैंडफादर को बताती हूँ, देखना वो कैसे उस लड़की को उसकी लाइफ से निकालते हैं। इधर दिखाया जाता है ग्रैंडफादर को, जो कि फ़ोटो देख रहे होते हैं लू की डॉटर का। वो यहाँ पे लू को कॉल करके कहते हैं कि जल्दी से इस बच्ची की मॉम को ढूंढो, वरना मैं फिर कंपनी का बॉस किसी और को बना दूंगा। कुछ समय बाद उनका एक गार्ड आकर कहता है पता चला है कि मिस्टर लू का किसी से अफेयर चल रहा है कंपनी में। ये जानकर ग्रैंडफादर गुस्से में आ जाते हैं और कहते हैं जल्दी से मेरा रिटर्न टिकट बुक कराओ, मैं देखता हूँ कि वो लड़की कौन है जो लू को फंसाने की कोशिश कर रही है। वो नेक्स्ट डे ऑफिस पहुँचते हैं एक स्वीपर के गेटअप में और कहते हैं कि आज मैं उस लड़की का पता लगाऊंगा। वहाँ पे वो काम करने लगते हैं। जैसे ही वहाँ पे युवानी आती है तो वो जानबूझ के उससे टकराते हैं और नीचे गिर जाते हैं और इस चीज़ का ब्लेम युवानी पे डालते हैं। वो कहती है कि ग्रैंडफादर मैंने आपको धक्का नहीं मारा है, लेकिन वो कहते हैं कि तुमने ही मारा है, देखो मुझे चोट लग गई है, मेरे पैर में बहुत दर्द हो रहा है, तुम्हें मेरी जिम्मेदारी उठानी चाहिए। युवानी कहती है कि आप मुझे अपनी फैमिली का कॉन्टैक्ट नंबर दे, मैं उन्हें मदद के लिए बुलाती हूँ। लेकिन वो कहते हैं कि मुझे कुछ याद नहीं है। युवानी परेशान हो जाती है कि अब वो क्या करे, उसे ऑफिस में ज़रूरी काम भी होता है।
इसीलिए वो कहने लगती है, ग्रैंडफादर पहले आप मेरे साथ ऑफिस चले, उसके बाद मैं आपकी मदद करती हूँ। इधर मिस्टर शाओ को अपने असिस्टेंट से पता चलता है कि उसके ग्रैंडफादर वापस आ रहे हैं। असिस्टेंट कहता है कि किसी ने उनसे कहा है कि आपका ऑफिस में अफेयर चल रहा है। लू कहता है ये काम पक्का शाओ जी और मेरी मॉम का होगा, तुम जाकर देखो कि लोग प्रेजेंटेशन की कैसी तैयारियां कर रहे हैं। लू यहाँ पे असिस्टेंट से कहता है जरा युवानी पे भी नज़र रखना। असिस्टेंट हंसते हुए कहता है आपको उसकी फिक्र रहने लगी है और आप थोड़ा बदल भी गए हैं। ऐसा कहकर वो वहाँ से जाता है तो मिस्टर लू अपने पुराने फ़ोटोज़ को देखने लगते हैं। इधर दिखाया जाता है शाओजी को, उसकी गार्ड आकर उसे बताती है कि ग्रैंडफादर वापस आ चुके हैं। शाओजी यहाँ पे इस बात को सुन के काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। युवानी उन ग्रैंडफादर को अपने साथ ऑफिस ले आती है और एक पेपर दे देती है ताकि वो अपना टाइम पास कर सके। उस पर जो उसके पुराने डिज़ाइंस बने होते हैं उन्हें देखकर ग्रैंडफादर काफ़ी खुश हो जाते हैं। तभी वहाँ पे आ जाती है शाओजी, कहती है कि मिस्टर लू थोड़ी देर में इंस्पेक्शन करने आने वाले हैं तो सभी लोग तैयार रहे। लेकिन उसका ध्यान ग्रैंडफादर पे जाता है तो वो युवानी से कहती है कि तुम इस बुड्ढे को कहाँ से उठा लाई हो यहाँ पे, ये तो मुझे कोई सफाई कर्मचारी लग रहा है, ये हमारे ऑफिस में क्या कर रहा है। युवानी कहती है कि ये बीमार है इसीलिए मैं इन्हें यहाँ ले आई, कुछ समय बाद मैं इन्हें हॉस्पिटल ले जाऊंगी। सारा स्टाफ कहने लगता है तुम एक बीमार बुढ़े को यहाँ ले आई हो, इससे हम भी बीमार हो सकते हैं, तुम्हें इसे यहाँ से निकालना चाहिए। वो लोग उसकी इंसल्ट करने लगते हैं। यहाँ पर युवानी कहती है माना कि ये बीमार है लेकिन ऐसे आप लोगों को इनकी इंसल्ट नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर अपनी औकात दिखाना शुरू कर देती है शाओजी, कहती है कि तुम ज़्यादा मत बोलो, एक तो तुम सभी के लिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हो और इस ऑफिस को क्या खुद का घर समझती हो जो यहाँ पे अपनी चला रही हो, चलो इस बूढ़े को यहाँ से निकालो। वो ग्रैंडफादर उठ के जाने लगते हैं तो उन्हें रोक लेती है युवानी और कहती है कि मैं आपके साथ ही चलती हूँ। यहाँ पे वो शाओजी से कहती है कि तुम्हें इनसे माफ़ी मांगनी चाहिए, लेकिन शाओजी कहती है कि मैं तुम्हें भी जॉब से निकालती हूँ क्योंकि तुम यहाँ पे रहने के लायक नहीं हो और ऊपर से उल्टे सीधे काम करती रहती हो। युवानी कहती है कि तुम मुझे ऑफिस से नहीं निकाल सकती हो, तुम कोई बॉस नहीं हो। लेकिन सभी कहने लगते हैं कि ये जल्दी मिस्टर लू की वाइफ बनने वाली है तो तुम ऐसा कैसे कह सकती हो। सभी यहाँ पे उनके साथ मिसबिहेव करने लगते हैं तो वो ग्रैंडफादर कहते हैं कि जॉब से तुम इसे नहीं निकालोगी बल्कि जॉब से मैं तुम्हें निकालता हूँ क्योंकि मैं चेयरमैन हूँ इस कंपनी का। उनकी बात को सभी लोग मजाक में लेते हैं और उन्हें धक्का मुक्की करने की कोशिश करते हैं। शाओजी तो वहाँ पे गार्ड्स को बुलाने लगते हैं लेकिन तभी मिस्टर लू आ जाते हैं और कहते हैं कि ये सब कुछ क्या हो रहा है, इतना शोर क्यों हो रहा है काम के समय में। वहाँ पर वो अपने ग्रैंडफादर को देखते हैं। उनके पास जाकर शाओजी कहती है कि ये किसी बुढ़े को उठाकर कंपनी में ले आई है, ऊपर से ये बीमार भी है, सारा ऑफिस बीमार हो जाएगा, मैं इन दोनों को ही यहाँ से निकलने के लिए कह रही हूँ। युवानी कहती है कि अगर आपको कुछ कहना है तो मुझसे कहिए, बट इन्हें इंसल्टेड फील मत कराइए, गलती मेरी है क्योंकि मैं इन्हें लाई थी। मिस्टर लू गुस्से में कहते हैं कि जिसे तुम बुढ़ा कह रही हो ना वो मेरे ग्रैंडफादर है और इस कंपनी के चेयरमैन हैं। ये सुन के सभी लोग हैरान हो जाते हैं। यहाँ पर मिस्टर लू कहते हैं कि तुम्हें तो इनसे माफ़ी मांगनी चाहिए, अगर ऐसे ही चलता रहा शाओ जी तो मैं ही तुम्हें ऑफिस से बाहर निकाल के फेंक दूंगा। यहाँ पर वो कहता है युवानी से कि कल के कॉन्फ्रेंस के लिए रेडी हो जाना और सारी चीज़ों को अच्छे से अब तुम ही हैंडल करोगी, जिससे कि यहाँ पे काफ़ी बुरा लगता है शाओ जी को।
यहाँ पर लेकिन साउजी डिसाइड करती है अपनी वर्कर के साथ मिलके कि वो कल के कॉन्फ्रेंस को ख़राब करके रहेगी ताकि युवानी को डांट पड़े और उसे ऑफिस से निकाल भी दिया जाए। कल के कॉन्फ्रेंस के लिए एक नए होस्ट को बुलाया जाता है जिसका सभी लोग वेलकम कर रहे होते हैं। यहाँ पर मिस्टर लू कहते हैं युवानी से कि सारी चीज़ें अच्छे से रेडी हो गई है। वो कहती है कि सारी चीज़ें तैयार है, बस मैं जाकर होस्ट से मिल लेती हूँ। जब वो होस्ट से जाकर मिलती है तो होस्ट उसे देखकर यहाँ पर काम करने से ही मना कर देती है, क्योंकि ये करने के लिए उसे कहा होता है शाओजी ने। जिसके बाद सभी लोग युवानी को ब्लेम करते हैं कि तुम्हारी वजह से होस्ट चली गई, अब हमारा ये प्रोजेक्ट कैसे होगा। तभी वहाँ पे मिस्टर लू आ जाते हैं और कहते हैं कि ये क्या हो रहा है। शाओजी उन्हें सारी बात बता देती है कि वो होस्ट इसकी वजह से चली गई है, वो इसके साथ काम नहीं करना चाह रही थी। यहाँ पर मिस्टर लू कहते हैं अब तो बहुत प्रॉब्लम हो गई, शायद इस कॉन्फ्रेंस को कैंसिल करना होगा। लेकिन शाओजी कहती है क्यों ना हम स्टेज पे इसी को भेज दे, क्या पता यही इस काम को अच्छे से संभाल ले। यहाँ पर उसका इरादा होता है कि ये अच्छे से काम नहीं कर पाएगी तो बाद में इसे जॉब से फायर करवा दूंगी। लेकिन मिस्टर लू कहते हैं यहाँ पर युवानी से कि तुम क्या ये कर पाओगी। युवानी कहती है हाँ मैं ये ज़रूर कर लूँगी। उसके बाद सभी लोग युवानी का स्टेज पर वेट कर रहे होते हैं। काफ़ी समय बाद वो आती है लेकिन वो बहुत खूबसूरत लगती है। असिस्टेंट कहता है बॉस से कि ये तो बिल्कुल पुरानी वाली युवानी की तरह लग रही है, लेकिन ये देखकर यहाँ पे जलने लगती है शाओजी। यहाँ पर उसके हाथ में जो फाइल होती है जो कि उसे दी होती है शाओजी ने ही, वो उसे खोलती है तो वो बिल्कुल ब्लैंक होती है। शाओजी ने ये सब कुछ जानबूझ के किया होता है, लेकिन यहाँ पे युवानी बिल्कुल नहीं डरती है और अपना हौसला बढ़ाते हुए उस मीटिंग को स्टार्ट करती है। उसके इस तरीके को देखकर मिस्टर लू को अपनी पुरानी युवानी याद आती है और वो उसे गौर से देखते ही रहते हैं। कॉन्फ्रेंस बहुत अच्छा गुजरता है तो वो जाकर स्टेज पर युवानी के साथ खड़े हो जाते हैं, जिससे कि शाओजी को बुरा लगता है। शाओजी बाद में आकर मिस्टर लू से कहते हैं कि शायद ये हमारा शो इतना हिट नहीं होगा, इसमें मेरी गलती रह गई। लेकिन मिस्टर लू यहाँ पे तारीफ़ करते हैं युवानी की कि नहीं, इसने सब कुछ अच्छे से संभाल लिया। तभी वहाँ पे मिस्टर लू की बेटी आ जाती है बुके लेकर, जो कि देती है युवानी को। साथ में ग्रैंडफादर भी आ जाते हैं और कहते हैं सच में तुम काफ़ी टैलेंटेड हो। वो उसे एक बैंगल गिफ्ट करते हैं अपनी तरफ से और कहते हैं कि मैं तुम दोनों की मैरिज कराना चाहता हूँ, मुझे इस रिश्ते से कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन शाहजी कहते हैं कि ग्रैंडफादर आप इतनी जल्दबाजी क्यों कर रहे हैं। वो उसे चुप करा देते हैं आउटसाइडर कहकर, और वो कहते हैं लू से कि अब तुम शादी से मना नहीं करोगे, पाँच साल की हो गई है तुम्हारी बेटी और अब तक तुम इसे मॉम नहीं दे पाए हो। यहाँ पर वो जल्दी से उन दोनों को मैरिज करने के लिए कहने लगते हैं। तभी पीछे से मिस्टर लू की मॉम आ जाती है और कहती है कि ये मैरिज नहीं हो सकती है, ये लड़की हमारे खानदान के लायक नहीं है, क्योंकि ये पाँच साल पहले एक बच्चे को जन्म दे चुकी है। ये सुनकर सभी लोग हैरान होते हैं। यहाँ पर ग्रैंडफादर इस बारे में पूछते हैं उससे तो वो कहती है हाँ मैंने एक बच्चे को जन्म तो दिया था, लेकिन वो बच्चा जिंदा नहीं रहा। यहाँ पर वो कहती है कि मैंने गाँव में बच्चे को जन्म दिया था। गाँव का नाम सुनने के बाद मिस्टर लू को एकदम से डाउट होता है। वो एकदम से उससे सवाल करने लगते हैं कि तुम गाँव में कब से रह रही हो और तुम्हारी अपने हस्बैंड से मैरिज कब हुई थी। लेकिन उसके पास इन सवालों का जवाब नहीं होता है। मिस्टर लू से वो कह देती है कि मुझे इस बारे में कुछ भी याद नहीं है। मिस्टर लू समझ जाते हैं कि शायद इसकी याददाश्त जा चुकी है।
मिस्टर लू यहाँ पे प्यार से उसके बालों पे हाथ फेरते हैं और उसके बाद वहाँ से जाने लगते हैं और वो फिर अपने असिस्टेंट को कहते हैं कि इसके बाल का डीएनए टेस्ट करवाओ मेरी बेटी के बालों से। वहाँ पर शाओजी ये सब कुछ सुन लेती है। घर आने पे शाओजी बहुत गुस्सा करती है कि ये मरी क्यों नहीं। वो तो यहाँ पे पागल होने लगती है गुस्से में। युवानी को उस बच्ची के साथ खेलते हुए देखती है तो उसे और ज़्यादा गुस्सा आता है। युवानी बच्ची से कहती है कि चलो अब घर के अंदर चलते हैं। यहाँ पर जब वो बच्ची घर के अंदर आने लगती है तो वो फ़ोन पे बात करते हुए देख लेती है शाओजी को। शाओजी फ़ोन पे जैंग से कहती है कि उस दिन तुम इस लड़की को मार नहीं पाए और अब पाँच साल बाद ये मेरी ज़िंदगी में फिर से आ गई है, तुम्हें इस बार मारना होगा युवानी को। सुनकर ये बात बच्ची डर जाती है। वहाँ पर उसका टॉय गिर जाता है और वो भागने लगती है। शाओजी उसे देख लेती है और कहती है अब तो प्रॉब्लम हो गई, इसे मारना होगा। यहाँ पर युवानी तो किचन में बिजी होती है। वो बच्ची जाकर अपने रूम में छिप जाती है और यहाँ पे वो अपनी वॉच से अपने डैड के पास कॉल करने लगती है, लेकिन तभी शाओजी उसके रूम में आ जाती है और उसे एकदम से पकड़ लेती है। यहाँ पर वो कहती है कि अब मैं तुम्हें भी मार डालूंगी, शायद तुम्हारी मौत तुम्हारी मॉम से पहले होगी। लेकिन वो बच्ची वहाँ से भागने लगती है, लेकिन शाओजी वहाँ पे आ जाती है और वो उसे सीढ़ियों से धक्का दे देती है और वहाँ पे एक बैंगल रख देती है जानबूझ के युवानी का। युवानी कुछ समय बाद वहाँ पे आती है तो उसे वो बच्ची मिलती है, जिसके बाद वो उसे डॉक्टर के पास ले जाने लगती है। रात को घर पे मिस्टर लू आते हैं, कहते हैं कि ये सब कुछ कैसे हुआ। युवानी कहती है मुझे नहीं पता, बस मैंने इसे गिरा हुआ देखा था। लेकिन वहाँ पे आ जाती है शाओजी और युवानी को धक्का देकर कहती है कि शायद तुमने ही इसे गिरा होगा, तुम्हारी गलती है, आज से पहले तो ये कभी नहीं गिरी थी। यहाँ पर सारे सर्वेंट भी युवानी का ही नाम लेते हैं कि वो ही इनके साथ थी पूरा टाइम, हम तो थे भी नहीं। लेकिन यहाँ पे मिस्टर लू कहते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता है, ये बच्ची का ध्यान रखती है, ये इसे क्यों हट करने लगी। शाओजी कहती है कि आपको इस पर इतना यकीन नहीं करना चाहिए। तो मिस्टर लू कहने लगते हैं कि क्या तुमने धक्का दिया है उसे। युवानी कहती है नहीं, मैं उसे क्यों धक्का देने लगी। लेकिन तभी शाओजी उस बैंगल को दे देती है और कहती है लू ये तुम्हारी बेटी ने पकड़ रखा था और देखो ये तो इसी का है ना, इसका मतलब इसी ने धक्का दिया है। जिसके बाद तो मिस्टर लू उस पर गुस्सा करने लगते हैं। वहाँ पर असिस्टेंट आ जाता है और कहता है बॉस शायद ही कोई गलतफहमी है, ये हर्ट नहीं करेगी। मिस्टर लू कहते हैं मेरे पास एविडेंस है, इससे ज़्यादा तुम्हें और क्या चाहिए। वो उसे ज़बरदस्ती घर से निकाल देते हैं। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाती है युवानी और उन्हें सब कुछ कहने की कोशिश करती है। मिस्टर लू अपनी बेटी को कार में लेकर वहाँ से जाने लगते हैं और युवानी उन्हें रोकने की कोशिश करती है, लेकिन वो नहीं रुकते हैं। तभी वहाँ पे जैंग आ जाता है जो कि उसे ज़बरदस्ती अपनी कार में बिठा के ले जाने लगता है। असिस्टेंट कहता है कि वो प्रॉब्लम में है, लेकिन मिस्टर लू कहते हैं फिलहाल हमें हॉस्पिटल जाना है और मुझे उस लड़की की परवाह नहीं है। उसके बाद वो अपनी बेटी को लेकर हॉस्पिटल आ जाते हैं। रात के अंधेरे में यहाँ पे जो शाओजी होती है वो जाकर सीढ़ियों पे कुछ ढूंढने लगती है। तभी मिस्टर लू आ जाते हैं और कहते हैं कि तुम यहाँ पे क्या ढूंढ रही हो। वो कहती है कुछ नहीं। वो उनसे उनकी बेटी के बारे में पूछती है। तो मिस्टर लू कहते हैं तुम रेडी हो जाओ, हमें हॉस्पिटल चलना है साथ में। वो वहाँ से चली जाती है। उसके बाद मिस्टर लू कहते हैं असिस्टेंट से अपना काम शुरू कर दो। असिस्टेंट को पहले तो वहाँ पे एक बटन मिलता है जिससे कि उसका शक गहरा हो जाता है शाओजी को लेकर। उसके बाद वो उसके रूम की तलाशी लेता है तो वहाँ पर उसे डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट भी मिलती है जो कि उसने जला दी होती है और मिस्टर लू तक फेक रिपोर्ट पहुंचाई होती है।
इधर देखते हैं जैंग को, जिसने शाओजी को बांध के रखा होता है और वो कहता है कि तुम्हें किससे मारूं। सोचने में उसे बहुत प्रॉब्लम हो रही होती है। वो काफ़ी सारी चीज़ों को वहाँ पे लेकर बैठा रहता है। तभी युवानी अपनी रस्सियों को खोल लेती है और वहाँ से भागने की कोशिश करती है, लेकिन जैंग उसे पकड़ लेता है और एकदम से धक्का दे देता है, जिससे कि उसके सर में चोट लगती है। लेकिन इस बार उसे पुरानी बातें याद आती है कि वो तो प्यार करती थी मिस्टर लू से और उससे उसकी वेडिंग होने वाली थी। लॉकेट और उसे अपने एक्सीडेंट हर चीज़ के बारे में याद आ जाता है। लेकिन जैंग कहता है कि अब मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। वो उसके पीछे पड़ जाता है। इधर मिस्टर लू हॉस्पिटल में होते हैं तो यहाँ पे मिस्टर लू की मॉम ब्लेम कर रही होती है युवानी को, कहती है कि उसने इस बच्ची का क्या हाल कर दिया। लेकिन ग्रैंडफादर को फिर भी यकीन नहीं होता है। वो कहते हैं कि ऐसा वो नहीं कर सकती है, वो तो इससे प्यार करती थी, हो सकता है ये काम शाओजी का हो। लू की मॉम शाओजी का सपोर्ट करती है, कहती कि ये कभी ऐसा नहीं करेगी, इसे तो मैंने ही पाल पोस के बड़ा किया है। तभी वहाँ पे मिस्टर लू का असिस्टेंट आ जाता है और कहने लगता है कि बॉस मुझे सब कुछ पता चल गया है कि आपकी बेटी को धक्का किसने दिया था। उसके पीछे युवानी का नहीं बल्कि शाओजी का हाथ था, क्योंकि वहाँ पर मुझे इनका एक बटन मिला है। असिस्टेंट यहाँ पे डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट भी दिखाता है और कहता है जो रिपोर्ट आपको मिली थी उसे शाओजी ने बदलवा दिया था, युवानी ही आपके बच्चे की मॉम है। असिस्टेंट आगे कहने लगता है कि पाँच साल पहले उनके गायब होने के पीछे भी शाओजी का हाथ था और उन्होंने ही अब उसे किडनैप भी करवा दिया है। जैंग उसे उठाकर ले गया है। मिस्टर लू तो गुस्से में पागल हो जाते हैं और शाओजी से कहते हैं कि तुमने ये सब कुछ क्यों किया। शाओजी कहती है क्योंकि मुझे तुमसे मैरिज करनी थी, इसीलिए मैं उसे मारना चाहती हूँ। मिस्टर लू कहते हैं कि अगर उसे कुछ हुआ तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। असिस्टेंट कहता है बॉस मुझे पता चल गया है कि वो कहाँ है, उसे आपके एक वेयर हाउस में रखा गया है। उसके बाद तुरंत ही वो लोग वहाँ के लिए निकल पड़ते हैं। यहाँ पर जैंग कहता है युवानी को कि ऐसे नहीं मारूंगा तुम्हें, पहले हम लोग तुम्हारे साथ मज़े करेंगे। वो अपने दो गुंडों को और बुला लेता है, सभी लोग उसे पकड़ लेते हैं। वो कहते हैं कि मुझे जाने दो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। लेकिन जैंग कहता है कि तुम्हारी वजह से मैं बर्बाद हो गया हूँ, अब मैं तुम्हें कैसे छोड़ दूँ। यहाँ पर वो उसे बुरी तरीके से ट्रीट करने लगता है। मिस्टर लू अपने आदमियों के साथ वहाँ पे पहुँच जाते हैं और वो बचा लेते हैं युवानी को। और इस बार वो उसके गले के उस लॉकेट को भी देख लेते हैं और बहुत गुस्से में आ जाते हैं। यहाँ पर जैंग को उनके गार्ड पकड़ लेते हैं। जैंग कहता है लू मेरी कोई गलती नहीं है, ये सब कुछ मैंने इस लड़की के कहने पे किया है, जो कहना है शाओजी को कहो, बस मुझे जाने दो। यहाँ पे शाओजी माफ़ी मांगने लगती है, लेकिन लू कहता है कि मैं किसी को माफ़ नहीं करूँगा, तुम लोगों ने इसे बहुत हर्ट किया है। वो अपने गार्ड को कहता है कि इन्हें पुलिस स्टेशन ले जाओ और उसके बाद वो लेकर आ जाता है युवानी को हॉस्पिटल में, जहाँ पे वो एक हफ्ते तक बेहोश रहती है। डॉक्टर कहते हैं कि इन्हें काफ़ी चोटें आई है, इसीलिए होश आने में समय लगेगा। मिस्टर लू तो रोने भी लगते हैं और कहते हैं तुम्हें ठीक होना होगा, मेरे लिए और हमारे बच्चे के लिए। मेरी गलती है कि मैं तुम्हें पहचान नहीं पाया। वहाँ पर उसकी बेटी आ जाती है और वो भी उसे उठने के लिए कहती है। तभी वहाँ पे होश आ जाता है उसे, जिसके बाद वो मिस्टर लू को पहचान लेती है। सारी फैमिली एक साथ आ जाती है और इसी हैप्पी मोमेंट पे गाइस ये ड्रामा ख़त्म हो जाता है। प्लीज़ comment करके बताना कि आपको ये ड्रामा कैसा लगा।
दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और हाँ, प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, तभी तो दोस्तों आपको नए वीडियोस का अपडेट मिलेगा। चलिए तो मिलते हैं एक नए ड्रामे के साथ, तब तक good bye guys and take care.